हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो इस वीडियो में अभी हम लोग पढ़ेंगे blast furnace plant layout के बारे में। जो blast furnace जो एरिया होता है Plant के अंदर, उसका लेआउट जानेंगे, कौन कौन से इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग अभी समझेंगे। ठीक है, तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि blast furnace का यूज़ क्या है। blast furnace से हम pig iron या hot metal प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, चार्ज क्या क्या डालते हैं हम लोग, तो उसमें आयरन ओर डालते हैं, है ना, पैलेट चार्ज करते हैं, सिंटर चार्ज करते हैं, कोक और लाइमस्टोन ये सब चार्ज करते हैं। और बीच में पूरी सारी रिएक्शंस होती है blast furnace के अंदर। ये blast furnace है, ठीक है, आ, ये ऐसा blast furnace होता है, इसके अंदर सारी पूरी रिएक्शंस होती है और हमको प्रोडक्ट के फॉर्म में क्या मिलता है, pig iron और स्लैग। ठीक है, अब हम लोग blast furnace के Plant के लेआउट के बारे में समझेंगे, कौन कौन से इंपॉर्टेंट सेक्शंस होते हैं। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है blast furnace proper. Blast furnace proper मतलब जो blast furnace की बात कर रहे हैं, ये blast furnace है, ठीक है, मेन furnace यही है, ओके, जहाँ पे सारा हम जो भी अपना रॉ मटेरियल है वो हम चार्ज करते हैं blast furnace में ही। ठीक है, दूसरा है हॉट ब्लास्ट सप्लाई इक्विपमेंट। अब जो blast furnace में है ना, हमको हॉट ब्लास्ट सप्लाई करना पड़ता है। हॉट ब्लास्ट का मतलब है हॉट एयर, ठीक है, हॉट एयर सप्लाई करते हैं तो हॉट एयर से ही चलता है आपका blast furnace. तो हॉट एयर सप्लाई इक्विपमेंट में क्या आता है, स्टोव होता है। ठीक है, क्या होता है, स्टोव। सीधा मैं आपको फ़ोटो दिखाता हूँ। ये आपका मेन हमारा ये blast furnace है, ठीक है, ये blast furnace है। अब इसमें हॉट एयर सप्लाई करना होता है अपने को ट्यूअर के थ्रू। तो हॉट एयर सप्लाई करने के लिए हमारे पास क्या होता है, ये स्टोव होता है, इसको बोलते हैं स्टोव। ठीक है, अब स्टोव कैसे काम करता है, ये जो blast furnace जो गैस निकल रही है ना टॉप से, blast furnace गैस, तो blast furnace गैस एक तरह से क्या है, फ्यूल होता है, वो फ्यूल गैस होता है क्योंकि उसमें सीओ कंटेंट होता है। सीओ मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो बर्न हो सकता है, है ना। तो blast furnace गैस के पास क्या होता है, कैलोरीफिक वैल्यू, तो इसलिए एक तरह से वो फ्यूल है, तो उस, उसको हम ऐसे ही छोड़ नहीं सकते हैं ना, हमको उसको यूटिलाइज़ करना है। तो उस blast furnace गैस को हम क्या करते हैं ना, सबसे पहले क्लीन करते हैं। ठीक है, गैस क्लीनिंग पूरा सिस्टम होता है। गैस क्लीनिंग सिस्टम में क्या क्या आता है, बहुत सारे इक्विपमेंट आते हैं, जैसे डस्ट कैचर आएगा, ठीक है, डस्ट कैचर है, और स्क्रबर है, वेट स्क्रबर है, फिर ईएसपी है, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर। इन सबसे जो गैस है होके गुजरता है, तो जितने भी डस्ट पार्टिकल्स होते हैं ना गैस में, वो पूरे अलग हो जाते हैं। फिर उसी को, उसी blast furnace गैस को हम कहाँ भेजते हैं, स्टोव में भेजते हैं। यहाँ पे देखो तीन स्टोव दिया गया है। स्टोव देखो कैसे काम करता है। जो blast furnace गैस जो है ना, स्टोव में जाके बर्न होता है। ये स्टोव है, स्टोव के अंदर क्या होता है, बर्न होता है। ठीक है, blast furnace गैस को हम स्टोव में बर्न कराते हैं। अब स्टोव के अंदर क्या लगा होता है, ब्रिक्स लगा होता है, पूरा ब्रिक्स की ब्रिक्स अंदर में जमा होता है, है ना। फायर, वो जनरली फायर ब्रिक्स होते हैं। तो क्या होता है, हम फ्यूल को ले जाके बर्न कर रहे हैं कहाँ पे, स्टोव में। अब स्टोव में क्या लगा हुआ है, ब्रिक्स लगे हुए हैं, तो जो पूरा ब्रिक्स होता है ना वो पूरा गर्म हो जाता है। ठीक है, blast furnace गैस जब जलता है अंदर, तो इस अंदर जितने भी ब्रिक्स लगे होते हैं, चेकर ब्रिक्स बोलते हैं, वो पूरा गर्म हो जाता है, हॉट हो जाता है। तो जब ये प्रॉपरली गर्म हो जाता है लगभग तेरह सौ डिग्री सेल्सियस तक, है ना, तो हम अब हॉट यहाँ से blast furnace गैस सप्लाई बंद कर देते हैं। अब हम क्या करते हैं, वहाँ से कोल्ड एयर सप्लाई करना चालू कर देते हैं। तो जब कोल्ड एयर जाता है तो चेकर ब्रिक्स देखो ऑलरेडी क्या है, पहले से हीट हो चुका है, तो कोल्ड एयर जैसे ही जाएगा स्टोव में तो क्या हो जाएगा, कोल्ड एयर हॉट हो जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी चेकर ब्रिक्स जो है वो गर्म है, तो जब कोल्ड एयर जाएगा तो वो गर्म हो जाता है, है ना। तो वही जो गर्म हुआ होता है, जो हॉट ब्लास्ट होता है, उसके सप्लाई करते हैं कहाँ पे, सीधा blast furnace में, ठीक है। तो जब तक एक स्टोव हॉट ब्लास्ट सप्लाई कर रहा है तब तक दूसरा स्टोव गर्म हो रहा है, ठीक है। ये मतलब सीक्वेंस चलता है, ठीक है। जब तक एक स्टोव गर्म हो रहा होता है तो दूसरा स्टोव हॉट ब्लास्ट सप्लाई कर रहा होता है, है ना। इसको ऑन गैस या ऑन गैस और ऑन हीट बोलते हैं। ऑन गैस कब बोलेंगे, जब स्टोव गर्म हो रहा है तो उनको ऑन गैस बोलेंगे, ठीक है। और जब वो हॉट ब्लास्ट सप्लाई कर रहा है तो हम क्या बोलेंगे, ऑन हीट बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमको तीन स्टोव की ज़रूरत पड़ती है मिनिमम, क्योंकि स्टोव को गर्म करने में समय ज़्यादा लगता है और ठंडा होने में ठंडा होने में कम समय लगता है, ठीक है। क्योंकि जब आप कोल्ड एयर सप्लाई करोगे तो, तो धीरे धीरे ठंडा भी होगा ना स्टोव, ठीक है। तो गर्म होने में ज़्यादा समय लगता है, ठंडा होने में कम समय, तो इसलिए दो स्टोव से काम नहीं चल सकता, मिनिमम तीन स्टोव होना चाहिए, है ना। और सबसे अच्छा है कि चार स्टोव हो, क्योंकि कभी बीच में अगर मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ जाए तो भी हमारा काम चलता रहे तीन स्टोव से, ठीक है। तो मिनिमम चार स्टोव होना ही चाहिए, ओके। तो ये हो गया, ये मैंने क्या बता दिया, हॉट ब्लास्ट सप्लाई इक्विपमेंट के बारे में बता दिया, ठीक है। ये हॉट, ये जो blast furnace है ना, उसके कंस्ट्रक्शन के बारे में अभी मैं डिटेल से बताऊंगा। नेक्स्ट क्या है, गैस क्लीनिंग सिस्टम होता है एंड गैस स्टोरेज। तो जैसे मैंने बताया ना, गैस क्लीनिंग का पूरा सिस्टम होता है। जो blast furnace गैस जो निकलता है टॉप से, उसमें सीओ कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है, तो हम उसको यूटिलाइज़ कर सकते हैं। तो उसी को हम क्या क्या करते हैं, ऑफटेक गैस को गैस क्लीनिंग सिस्टम में भेजते हैं। तो गैस क्लीनिंग सिस्टम में तीन इक्विपमेंट होता है, जैसे मैंने अभी बताया। डस्ट कैचर होता है, जो थोड़ा बड़े बड़े डस्ट होता है उसको अलग कर देता है। फिर स्क्रबर होता है, यहाँ पे हम पानी के स्प्रे कराते हैं, तो पानी के स्प्रे से क्या होता है, जो और छोटे छोटे जो डस्ट पार्टिकल होते हैं ना वो नीचे बैठ जाते हैं। फिर ये लास्ट जाता है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर में, ये जो एकदम माइक्रो लेवल के जो डस्ट होते हैं, बहुत छोटे लेवल के जो डस्ट होते हैं, उसको अलग कर देता है, ठीक है। अब गैस पूरा क्लीन हो चुका है, अब आप इसको स्टोव में यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अगर आप डायरेक्टली स्टोव में यूज़ करते तो क्या होता है ना, पूरा डस्ट जम जम जाता है ना, डस्ट जो है पूरा स्टोव में जाके जम जाता है ना। इसलिए हमको क्या करना पड़ता है, पहले से इसको रिमूव करना पड़ता है जितने भी डस्ट पार्टिकल है उसको, ठीक है। तो ये आ गया आपका गैस क्लीनिंग सिस्टम के बाद। अब गैस क्लीनिंग सिस्टम के बाद देखो, डायरेक्टली ऐसा नहीं होता है कि हम डायरेक्टली स्टोव में भेज देते हैं, एक गैस स्टोरेज होता है, गैस को पहले स्टोर करके रखते हैं, क्लीनिंग होने के बाद उसको स्टोर करते हैं और ज़रूरत के हिसाब से हम स्टोव में भेजते जाते हैं, डायरेक्टली नहीं भेजते, स्टोरेज होता है, है ना। अब कई बार क्या होता है ना कि blast furnace गैस इतना सारा जनरेट हो जाता है कि वो स्टोव में ही केवल स्टोव में खपत नहीं हो पाता है, तो उसको दूसरी जगह भी यूज़ करते हैं, जैसे रीहीटिंग furnace हो गया और और भी दूसरी जगह पे जहाँ पे ज़रूरत होता है ना, वहाँ पे हम यूटिलाइज़ करते हैं, ठीक है।
फिर नेक्स्ट होता है raw material storage and handling. अब देखिए blast furnace चलाने के लिए आपको बहुत भारी अमाउंट में रॉ मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है। जैसे मैंने बताया ना रॉ मटेरियल क्या क्या है, आयरन ओर है, ठीक है, आयरन ओर हमको ज़रूरत पड़ता है, कोक की ज़रूरत पड़ती है, लाइम स्टोन की ज़रूरत पड़ती है, है ना, इसके अलावा सिंटर और पैलेट की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सब जो ओर, कोक और लाइम स्टोन है, मतलब बहुत भारी मात्रा में ट्रेन से आता है। ज़्यादातर अगर इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट है तो ट्रेन से ही आएगा, है ना। तो बहुत भारी मात्रा में आपको रॉ मटेरियल चाहिए। तो रॉ मटेरियल हैंडलिंग के लिए प्रॉपर एक सेक्शन होता है। तो जो रॉ मटेरियल आता है ना, उसको रॉ मटेरियल यार्ड में रखा जाता है। एक बड़ा सा ओपन एरिया होता है, वहाँ पे जो भी रॉ मटेरियल आता है, आयरन और कोक, लाइम स्टोन, उसको अलग अलग जगह पे हीप बना करके रख देते हैं। ओपन रहता है पूरा, उसको ढकते भी नहीं है क्योंकि उतना बड़े एरिया को ढक नहीं सकते, ठीक है। ओपन रॉ मटेरियल यार्ड में रख देते हैं। फिर उसके बाद रॉ मटेरियल हैंडलिंग आता है। अब जो रॉ मटेरियल जो रखा हुआ है, है ना, अगर उसमें ज़रूरत है क्रशिंग की या फिर कोई भी मिनरल प्रोसेसिंग की आवश्यकता है तो उसमें करते हैं मिनरल प्रोसेसिंग, नहीं है तो सीधा हम क्या करते हैं, कन्वेयर बेल्ट के थ्रू एक मशीन होता है, मशीन उस रॉ मटेरियल को कन्वेयर बेल्ट में डालता है। कन्वेयर बेल्ट क्या होता है, सिंपल सा एक बेल्ट होता है जो कि जो कि चलते रहते हैं, है ना, ड्रिवन रहता है। तो कन्वेयर बेल्ट के थ्रू रॉ मटेरियल यार्ड से हम उसको लाते हैं बंकर्स में। बड़े बड़े बंकर्स बने होते हैं blast furnace के आसपास, जैसे इस फोटो में देखो ऐसा एक बंकर बना हुआ है। तो बड़े बड़े बंकर्स बने होते हैं रॉ मटेरियल का, है ना, blast furnace के पास। क्योंकि देखो जो रॉ मटेरियल यार्ड होता है ना, वो blast furnace से काफ़ी दूर होता है, एकदम पास में नहीं होता, थोड़ा दूर ही होता है। तो वहाँ से कन्वेयर बेल्ट के थ्रू हम लोग कहाँ लाते हैं, बंकर्स पे लाते हैं। अलग अलग बंकर्स बने रहते हैं, है ना, अलग अलग चार्ज मटेरियल के, जैसे आयरन ओर का, कोक का अलग अलग बना रहेगा। फिर वहाँ से हम क्या करते हैं ना, उसको बंकर में ही क्या होता है ना, उसके वेट का मतलब उसको आ, वहाँ पे एक मशीन लगा होता है जिसमें वेट कर लेते हैं उसको, वेट मतलब वजन ले लेते हैं कितने अमाउंट में हमको डालना है। फिर उसके होते हुए फिर ये जाता है स्किप कार में। यहाँ पे एक स्किप कार लगा है, यहाँ पे देखो नीचे में छोटा सा दिया गया है, यहाँ पे एक छोटा सा स्किप कार उसको बोलते हैं। हम रॉ मटेरियल को स्किप कार में डाल देते हैं, फिर ये स्किप कार सीधा जाता है ऊपर, blast furnace से सीधा कहाँ जाता है, ऊपर। अब देखिए blast furnace का हाइट काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा हाइट का होता है blast furnace. तो ये स्किप कार से ही ये क्या आ जाता है, ऊपर जाता है। स्किप कार कैसे जाता है, स्किप कार से एक यहाँ पर रस्सी लगी होती है, रस्सी लोहे की रस्सी होती है, उसको खींचता है। तो स्किप कार कहाँ जाता है, ऊपर, और ऊपर जाके सीधा चार्ज कर देता है, है ना। तो जब मटेरियल चार्ज होता है तो डायरेक्टली furnace में चार्ज नहीं होता है, यहाँ पे प्रॉपर चार्जिंग इक्विपमेंट्स होते हैं। चार्जिंग इक्विपमेंट में बेललेस बेल चार्जिंग सिस्टम होता है और बेललेस चार्जिंग सिस्टम होता है। आजकल तो बेल बेल वाला चार्जिंग सिस्टम होता ही नहीं है, बेललेस चार्जिंग सिस्टम होता है। उसको मैं अगले किसी लेक्चर में बताऊंगा आपको, पूरा चार्जिंग सिस्टम का अलग वीडियो बनेगा, ठीक है। तो वो चार्ज होता है blast furnace में, ठीक है। तो ये किस में आ गया आपका, स्टोरेज और हैंडलिंग में, है ना। यहाँ पे भी देखो फोटो दिया गया है, यहाँ पे रॉ मटेरियल बीन्स होते हैं, ठीक है। फिर स्किप पीट होता है यहाँ पे, स्किप कार ये सीधा लेके जाता है ऊपर, है ना, और वहाँ पे चार्ज कर देता है।
तो इस तरह से बड़े बड़े ना बंकर्स बने होते हैं, है ना, रॉ मटेरियल का बंकर बना होता है जहाँ से फिर वो जाता है blast furnace को, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट सेक्शन है वो होता है liquid metal, liquid product disposal. अब लिक्विड प्रोडक्ट देखिए, अब blast furnace में क्या होता है ना, हर 45 से 50 मिनट में टैपिंग होता है, है ना। टैपिंग मतलब मेटल को हम बाहर निकालते हैं, ठीक है। तो उसका हैंडलिंग भी ज़रूरी है क्योंकि हर 45 से 50 मिनट में क्या होना है, टैपिंग होना है। और अगर बहुत बड़ा furnace है, बहुत बड़े साइज़ का furnace है, तो 45 मिनट भी नहीं लगता है, उससे कम समय में ही टैपिंग होता है, है ना। furnace के साइज़ पे डिपेंड करता है। तो उसको हम जो हैंडलिंग करते हैं ना, उसको लिक्विड मेटल डिस्पोजल बोलते हैं। तो उसके लिए देखिए दो तरीके होता है। अगर बहुत बड़ा प्लांट है, इंटीग्रेटेड स्टील प्लांट बहुत बड़ा है, तो वहाँ पे क्या होता है ना कि जो blast furnace है और जो एस एम एस शॉप है वो दूर होता है, क्योंकि जो pig iron है वो कहाँ जाता है, एस एम एस शॉप में जाता है। तो अगर दूर है ना तो उसके लिए ऐसे तारपीडो कार होता है, यहाँ पे फोटो में देख सकते हो, तारपीडो कार बोलते हैं कि ट्रेन होता है, बड़ा सा स्टोरेज होता है, है ना, स्टोरेज लैडल है, इसको तारपीडो लैडल बोलते हैं, हम इसमें डाल देते हैं सीधा, ठीक है। और स्लैग को अलग लैडल में ले लेते हैं, है ना। तो स्लैग का तो यूटिलाइज नहीं है प्लांट के अंदर, केवल pig iron का, तो pig iron को तारपीडो लैडल में ले लेते हैं, उसको हम भेज देते हैं एस एम एस शॉप में रिफाइनिंग के लिए, ठीक है। अब जो blast furnace में जो टैप होल होता है ना, टैप होल एक होता है, तो यहाँ पे नीचे लेवल पर टैप होल होता है, उसको मैं भी दिखाऊंगा अच्छे से। ये ये हर्थ हर्थ लेवल पे क्या होता है, टैप होल होता है एक, यहाँ पे होल होता है। इस होल को ना ड्रिलिंग मशीन से, ड्रिलिंग मशीन के थ्रू उसको होल को वो करते हैं, ओपन करते हैं, ठीक है। वहाँ से फिर स्लैग और मेटल दोनों बाहर निकलते हैं। और जब टैपिंग कंप्लीट हो जाता है तो क्ले मटेरियल आता है, है ना, क्ले आता है एक मटेरियल, पेस्ट मटेरियल, उसको पेस्ट मटेरियल को डाल देते हैं होल में, तो होल क्लोज हो जाता है, ठीक है। तो लिक्विड प्रोडक्ट डिस्पोजल में ही होता है। अगर छोटा प्लांट है तो उसके इसमें लैडल होता है, लैडल में हम आ, जो pig iron है उसको ले लेते हैं, है ना, और दूसरे लैडल में स्लैग को ले लेते हैं। अगर बहुत बड़ा प्लांट है, बहुत बड़ा blast furnace है, तो उसके लिए तारपीडो तारपीडो लैडल होता है, जिसमें हम तारपीडो लैडल की कैपेसिटी ज़्यादा होती है, तो वहाँ हम ले लेते हैं और उसको एस एम एस शॉप में भेज देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो सेक्शन होता है वो प्रोसेस कंट्रोल एंड इक्विपमेंट्स होता है। अब देखिए जो मॉडर्न जितने भी blast furnace है ना, वहाँ पे लगभग काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो ऑटोमेटिक हो गई हैं, मैक्सिमम चीज़ें जो है ऑटोमेटिक हो गई है, है ना। तो ऑटोमेटिक हो गई हैं तो पूरा उसका जो कंट्रोल होता है वो कंट्रोल रूम में होता है, है ना। blast furnace का अपना कंट्रोल रूम होता है जहाँ से पूरा कंट्रोल किया जाता है कि कितना रॉ मटेरियल चार्ज करना है, कब चार्ज करना है, जो हॉट ब्लास्ट सप्लाई है उसका टेम्परेचर क्या रखना है, काफ़ी सारी चीज़ें जो है कंट्रोल रूम से ही आ, मतलब ऑपरेट की जाती हैं, ठीक है। तो पूरा प्रोसेस कंट्रोल होता है, लगभग हर एक प्रोसेस आजकल क्या हो गया है, ऑटोमेटिक हो गया है। तो ये सब क्या हो गया, इंपॉर्टेंट सेक्शन होते हैं blast furnace के, ठीक है।
इसमें भी देख सकते हो, इस फोटो में ये आपका blast furnace है, मेन blast furnace ये है, इससे जुड़े हुए बाकी चीज़ें हैं। ये आपका पूरा गैस क्लीनिंग Plant हो गया, ये आपका स्टोव वाला सेक्शन हो गया, इधर आपका रॉ मटेरियल सेक्शन हो गया, ठीक है। और यहाँ पे नीचे तरफ आपको क्या मिलेगा, लिक्विड मेटल डिस्पोजल का वो मिलेगा, सेक्शन मिलेगा, जहाँ पे लिक्विड मेटल हम क्या करेंगे, लैडल में लेंगे, ठीक है। अब चलिए अब हम देख लेते हैं furnace डिटेल के बारे में। अब furnace के कंस्ट्रक्शन को डिटेल से समझ लेते हैं, है ना, furnace के कौन कौन से पार्ट हैं। ओके, यहाँ पे कुछ कुछ furnace का वो दिया गया है डायमेंशन, ठीक है। इस डायमेंशन को मैं आखिरी में फिर से बताऊंगा, क्योंकि अभी आपको समझ नहीं आएगा कि हर्थ क्या है, बोश क्या है, ये सब अगर आपको पता नहीं होगा तो समझ नहीं आएगा। तो सबसे पहले मैं ये सब पूरा सेक्शन बता देता हूँ blast furnace का कंस्ट्रक्शन, फिर मैं आपको इसको फिर से एक बार बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए furnace को समझ लेते हैं सबसे पहले। ये देखो, ये पूरा furnace का स्कीमेटिक डायग्राम है, ठीक है। ये है blast furnace, ठीक है। ये blast furnace का थोड़ा सा कंस्ट्रक्शन या डिज़ाइन समझ लीजिए। ये blast furnace क्या होता है, ऊपर से थोड़ा सा इस तरीके का इसका डिज़ाइन होता है, है ना। ऊपर से जब ये नीचे आते हैं तो ये फैलता है, कोन शेप का रहता है, फर्स्ट ऑफ कोन टाइप के शेप का है, ये सब फैला होता है, ठीक है। ये फैला हुआ इसलिए रखा गया है क्योंकि जो रॉ मटेरियल है ना, जो हम डालते हैं वो स्वेल होता है हीट के कारण। जब उसको टेम्परेचर मिलता है, हीट मिलता है तो स्वेल होता है, फूलता है थोड़ा सा, है ना। इसलिए हम कंस्ट्रक्शन को कैसे रखें, इसको ऐसे फैलाते हुए रखे हैं ताकि जब वो फूले तब भी उसके लिए जगह बनी रहे, है ना। अगर आप सीधा बना देते ऐसे सिलेंड्रिकल शेप का इस तरीके से, तो जब रॉ मटेरियल स्वेल होता है ना तो क्या हो जाता है, आपस में चिपक जाता है वो, क्योंकि ये एक दूसरे को धक्का मारता, स्वेल होने के कारण ऊपर चिपक जाता है, नीचे नहीं आ पाता। इसलिए कंस्ट्रक्शन कैसे थोड़ा सा फैला हुआ होता है, ठीक है। फिर उसके बाद ये furnace क्या होता है, थोड़ा सा ऐसे हो जाता है, इसका डायमीटर थोड़ा सा कम हो जाता है, क्योंकि ऐसा इसलिए क्योंकि जितना स्वेलिंग होना था furnace में वो हो चुका है। अब धीरे धीरे क्या होता है ना, उसका जो वॉल्यूम है वो कम होने लगता है, रॉ मटेरियल का वॉल्यूम कम होने लगता है, क्योंकि रॉ मटेरियल अब मेल्ट होना चालू हो जाता है, ठीक है। तो मेल्ट होने से क्या है, एरिया कम लगता है, क्योंकि पहले स्पेस ज़्यादा था, गैप गैप था सॉलिड के बीच में, लेकिन अब लिक्विड बनने लग गया तो गैप कम हो जाता है ना, तो हमको कम एरिया की ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए furnace क्या हो जाता है, furnace का डिज़ाइन ऐसा हो जाता है, थोड़ा सा एरिया कम होने लगता है, ठीक है। फिर अल्टीमेटली ये सेक्शन ऐसे हो जाता है। ये वाला जो सेक्शन होता है ना नीचे वाला, इसको हर्थ बोलते हैं, अभी मैं बताऊंगा। ये वाला सेक्शन ऐसा है, यहाँ पे केवल स्लैग और मेटल जमा होता है ये वाले एरिया में, ठीक है। तो ये वाला एरिया ऐसे कैसे है, सिंपल है, ठीक है, डब्बा जैसे है, ओके। और यहाँ पे ही ना, जहाँ पे हर्थ खत्म होता है, यहाँ पे ही पाइप रहता है, एक अरेंजमेंट होता है जिसको ट्वियर बोलते हैं, जहाँ से हॉट ब्लास्ट जो है हम सप्लाई करते हैं। हॉट ब्लास्ट मतलब गर्म हवा सप्लाई करते हैं, और ऊपर से हम सारा जो रॉ मटेरियल है वो चार्ज करते जाते हैं, ठीक है। ऊपर से रॉ मटेरियल चार्ज करते हैं और इस पूरे furnace में रिएक्शन होता है, रिडक्शन रिएक्शन, यहाँ से हम गर्म हवा सप्लाई करते हैं और नीचे जा कर के स्लैग और मेटल जमा होता है हर्थ में, ठीक है। तो ये मैंने ब्रीफ में बताया, तो चलिए अब हम डिटेल से पढ़ते हैं।
सबसे पहले है furnace में फाउंडेशन। सबसे पहले क्या होता है जानते हैं फाउंडेशन के बारे में। फाउंडेशन आपको पता ही होगा, जैसे हम लोग घर भी बनाते हैं तो क्या होता है, पहले फाउंडेशन बनाते हैं ना। घर बनाने के लिए पहले गड्ढा खोदते हैं, उसमें कॉलम वगैरह डालते हैं, प्रॉपर कंक्रीट वगैरह डालते हैं, ठीक है। स्टील स्टील जो टी एम टी बार है उसका री इन्फोर्सिंग करते हैं। बस यही सेम चीज़ है, यहाँ पे भी फाउंडेशन होता है। और फाउंडेशन यहाँ पे बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि blast furnace का जो हाइट है आज के समय में blast furnace का हाइट हंड्रेड फीट के ज़्यादा होता है, हंड्रेड फीट से भी ज़्यादा होता है, तो बहुत ही हेवी बर्डन होता है। तो उस हेवी बर्डन को खड़ा रखने के लिए आपका फाउंडेशन जो है वो तगड़ा होना चाहिए। ये देखो नीचे में फाउंडेशन देखो दिया गया है, तो फाउंडेशन बनाने के लिए बहुत गड्ढा खोदते हैं, उसमें प्रॉपर कंक्रीट और स्टील रीइंफोर्सिंग करते हैं, ठीक है। क्योंकि जो blast furnace का जो वेट होता है ना वो दस हज़ार टन से भी ऊपर होता है, दस हज़ार टन से भी आजकल बड़े furnace बन रहे हैं तो उससे कहीं ज़्यादा होता है। तो इतना ज़्यादा बर्डन सहने के लिए फाउंडेशन अच्छा होना ज़रूरी है, ठीक है। और अगर कुछ नेचुरल कैलेमिटी आती है, जैसे भूकंप आता है या फिर और कुछ भी हो सकता है ना, तो उसको भी सहने की क्षमता होनी चाहिए। तो फाउंडेशन जो है प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है। तो ये नीचे होता है फाउंडेशन, है ना, यहाँ पे सब कुछ दिया गया है फाउंडेशन के बारे में, ठीक है। नेक्स्ट उसके ऊपर जो सेक्शन आता है वो है हर्थ बॉटम और अंडर हर्थ बोलते हैं इसको। ये एक्चुअली में पूरा ब्रिक्स का बना होता है। हर्थ बॉटम मतलब पूरा ब्रिक्स की एक लाइनिंग होती है, जनरली फायर ब्रिक्स की लाइनिंग होती है, फायर ब्रिक्स की लाइनिंग होती है। इसके ऊपर फिर होता है कार्बन की लाइनिंग। हर्थ बॉटम के जस्ट ऊपर क्या होता है, एक लाइनिंग होती है कार्बन की, है ना। नीचे लाइनिंग होती है फायर ब्रिक्स की। फायर ब्रिक्स की लाइनिंग केवल उसको सपोर्ट के लिए होता है, उसके ऊपर जो वर्किंग लाइनिंग होता है वो कार्बन का होता है। ये इतना मोटा हर्थ बॉटम इसलिए बनाया गया है ताकि आपका जो मेटल है वो फाउंडेशन तक ना पहुँचे, क्योंकि धीरे धीरे क्या होगा, जब समय के साथ आप इसमें स्लैग और मेटल जमा होगा तो उसमें इरोजन होता है, धीरे धीरे रिफ्लेक्टिव इरोड होता है, तो इरोड होके वो फाउंडेशन तक ना पहुँचे मेटल, इसीलिए क्या होता है मोटा से एक हर्थ बॉटम बनाया जाता है, ठीक है, ब्रिक्स का, ब्रिक्स का, ओके। फिर उसके ऊपर आता है आपका हर्थ आता है। नेक्स्ट क्या होता है, हर्थ। अब हर्थ का डिज़ाइन एकदम सिंपल सा होता है, इस तरीके से होता है हर्थ का डिज़ाइन, है ना। तो हर्थ क्या होता है, हर्थ जो होता है ना, इसी में ही pig iron और स्लैग आके जमा होता है, ठीक है। हर्थ में ही pig iron और स्लैग जमा होता है। हर्थ के नीचे लेवल पे आपको मिलता है pig iron, है ना, ऊपर मिलता है स्लैग। pig iron भारी होता है, उसकी डेंसिटी ज़्यादा है, उसलिए वो नीचे रहता है, और स्लैग थोड़ा हल्का होता है इसलिए वो ऊपर होता है। तो स्लैग और मेटल हर्थ में ही जमा होता है। अब हर्थ में किसकी लाइनिंग लगी होती है, हर्थ में आपका लगा होता है कार्बन ब्रिक्स की लाइनिंग होती है, कार्बन ब्रिक्स की, ठीक है। अब देखो ये पूरा जो blast furnace है ना, बाहर से स्टील का ही बना हुआ है, स्टील के प्लेट को ही वेल्ड करके हमने बनाया है, है ना। लेकिन अंदर में क्या होती है, रिफ्रैक्टरी की लाइनिंग होती है, लगभग एक मीटर थिकनेस की रिफ्रैक्टरी लाइनिंग होती है। एक, एक मीटर मतलब काफ़ी ज़्यादा मोटाई होता है ना, एक मीटर थिकनेस रिफ्रैक्टरी लाइनिंग होती है, ठीक है। हर, हर जगह पे, हर में नहीं, हर जगह पे एक मीटर लगभग थिकनेस की लाइनिंग होती है। तो हर्थ में कार्बन ब्रिक्स की लाइनिंग लगी होती है। अब कार्बन ब्रिक्स की लाइनिंग के बाहर, ये लाइनिंग के बाहर ना, जैसे कार्बन ब्रिक्स की लाइनिंग है, इसके बाहर ना वाटर कूल्ड पैनल लगा होता है, वाटर कूल्ड पैनल, ठीक है। वाटर कूल्ड पैनल क्या होता है, पैनल में ऐसे पाइप्स लगे होते हैं बहुत सारे, इस पैनल में ऐसे बहुत सारे पाइप लगे होते हैं जहाँ पे वाटर फ्लो करता है, ठीक है। ये क्या है, वाटर कूलिंग करता है, ठीक है, जिससे क्या होता है, जो रिफ्रैक्टरी की लाइफ बढ़ती है। अगर आप वाटर कूलिंग नहीं करोगे तो रिफ्रैक्टरी क्या है, लगातार हाई टेम्परेचर में एक्सपोज हो रहा है ना, तो उसका वियर जल्दी हो जाता है, वो जल्दी ख़राब हो सकता है लाइनिंग। इसलिए क्या होता है ना, रिफ्रैक्टरी लाइनिंग के पीछे क्या होता है, वाटर कूल्ड पैनल होता है, जनरली कॉपर का बना होता है, तो वो लगातार कूलिंग करता रहता है, रिफ्रैक्टरी को कूल करता रहता है, जिससे रिफ्रैक्टरी की लाइफ बढ़ती है, ठीक है। तो ये पूरा वाटर कूल्ड होता है जो हर्थ है। अब हर्थ में ही एक और अरेंजमेंट होता है, जो टैप होल होता है वो हर्थ में होता है। जैसे ये मान के चलिए ये हर्थ है, तो हर्थ के थोड़े से ऊपर में, बॉटम से थोड़े ऊपर में क्या होता है, एक टैप होल होता है, इसको क्या बोलते हैं, टैप होल, जहाँ से स्लैग और मेटल बाहर आ सके, इसलिए होल होता है, ठीक है। तो जब हमको टैपिंग करना होता है ना, तो हम यहाँ के क्या कर लेते हैं, ड्रिल करते हैं इसको, ठीक है। एक ड्रिलिंग मशीन आता है जो इसको ड्रिल कर देता है, होल को ओपन करता है, जिससे कि स्लैग और मेटल जो है वो बाहर आता है। तो जब पूरा स्लैग और मेटल बाहर आ गया, फिर क्या करते हैं ना, पेस्ट आता है, रिफ्रैक्टरी पेस्ट आता है, उसको उसको यूज़ करते हैं, इस होल को क्लोज कर देते हैं, ठीक है। सिंपल सी बात है, एक, एक पेस्ट आता है, पेस्ट को ले जाकर उसको होल में लगा देते हैं तो होल बंद हो जाता है। और जब टैपिंग करना होता है तो उसको ही फिर ड्रिलिंग मशीन के सहायता से उसको होल को खोल लेते हैं, ओपन कर लेते हैं, फिर हम टैपिंग कर लेते हैं, ठीक है। अब अगर छोटा furnace है तो केवल एक ही टैप होल होता है, सिंगल टैप होल होता है, जहाँ से वो स्लैग मेटल बाहर निकलता है, ठीक है। लेकिन अगर बड़ा furnace है, बहुत बड़ा furnace है, तो इसमें बहुत सारे टैप होल होते हैं, एक इस तरफ टैप होल होता है, दूसरी तरफ भी होता है, है ना। अब देखो ये जो blast furnace है वो क्या है, सिलेंड्रिकल शेप का होता है ना। अगर थ्री डायमेंशनल में आप अज्यूम करो तो ऐसे सिलेंड्रिकल होता है, तो अगर बड़ा furnace है तो बहुत सारा टैप होल होता है, ठीक है। यहाँ पर टैप होल होगा, उसके पीछे भी होगा, उसके सामने होगा, काफ़ी सारा टैप होल हो सकता है, ठीक है। अब देखिए अभी पहले क्या होता था ना, दो टैप होल होता था, एक स्लैग के लिए और एक मेटल के लिए। नीचे मेटल का टैप होल होता था, ऊपर में स्लैग का टैप होल होता था। लेकिन अभी जो furnace आ रहा है उसमें केवल सिंगल टैप होल होता है, जहाँ से स्लैग और मेटल दोनों बाहर निकलता है, ठीक है। इसका भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये हर्थ का मैंने बता दिया, हर्थ का क्या काम है। नेक्स्ट अब आप ऊपर चलिए, ये हर्थ के जस्ट ऊपर लगा होता है ट्यूयर। ये क्या है, ट्यूयर है। अब ट्यूयर देखो है क्या, ये वाला डायग्राम में देखिए, ट्यूयर और बशल पाइप दो चीज़ होता है। ये एक ये है बशल पाइप, जो आपको रिंग जैसा दिख रहा है ना, ये पाइप बड़ा सा, ये होता है बशल पाइप, है ना। ये बशल पाइप जुड़ा हुआ था आपके स्टोव से, ठीक है, स्टोव से, स्टोव से ही जो हॉट ब्लास्ट है ना वो पाइप के थ्रू होते हुए किसमें आता है, बशल पाइप में। अब बशल पाइप क्या होता है, पूरा राउंड से ऐसे पूरा लगा होता है furnace के बाहर, ये बशल पाइप है। तो हॉट ब्लास्ट कहाँ से आ रहा है, स्टोव से बशल पाइप में आता है। फिर वो बशल पाइप से ट्यूयर में जाता है। अब ट्यूयर देखो, बहुत सारा ट्यूयर कनेक्ट रहता है furnace में, ठीक है। ये यहाँ पे आप देख सकते हो ट्यूयर से बहुत सारे छोटे छोटे पाइप्स निकले हैं जो कहाँ जा रहे हैं, furnace के अंदर जा रहे हैं, ठीक है। तो जो furnace के अंदर जा रहा है जो पाइप, उसको बोलते हैं ट्यूयर, है ना। अब ये ट्यूअर सब किससे जुड़ा होता है, बशल पाइप से, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए आपके घर में मान के चलो नल से पानी आ रहा है, है ना, सरकारी नल से पानी आ रहा है, तो पानी पहले मेन पाइप में आता है, बड़े पाइप में, ठीक है, जहाँ से भी आता है, नदी से, जहाँ से भी रिफाइन होके आ रहा है, ठीक है, वो बड़े पाइप में आता है, फिर बड़े पाइप से छोटे पाइप में आता है, फिर छोटे पाइप से फिर आपके घर के लिए अलग से पाइप में वो बटा होता है, अलग अलग घर के लिए बटा होता है। उसी तरीके से है बशल पाइप एक मेन पाइप होता है जिसमें हॉट ब्लास्ट आ रहा है, ठीक है, फिर वहाँ से छोटे छोटे ट्यूअर्स जुड़े होते हैं, वो ट्यूअर के थ्रू जो हॉट ब्लास्ट है वो अंदर जाता है, ठीक है। तो ट्यूअर पूरे जो है ना पूरे थ्री डायमेंशन में रेगुलर स्पेस में लगे होते हैं, ठीक है। जैसे ये आपका वो है टॉप व्यू है furnace का, तो ट्यूअर अलग अलग दूरी पे एक निश्चित स्पेस में बहुत सारे ट्यूअर जो है वो लगे होते हैं। अब कितना ट्यूअर होता है वो डिपेंड करता है furnace के साइज़ पे, लगभग 10 से 20 ट्यूअर होते हैं। और अगर बहुत बड़ा furnace है, अभी को देखो बहुत सारे बड़े furnace भी आ गए हैं, तो उसमें बहुत सारे ट्यूअर्स होते हैं, ठीक है। ट्यूअर का मेन काम क्या है, हॉट ब्लास्ट सप्लाई का, ठीक है। ट्यूअर से ही हम इसके अलावा पल्वराइज्ड कोल इंजेक्शन भी करते हैं, ठीक है। कोल होता है ना, कोल का एकदम बुरादा जो फॉर्म होता है ना, कोयले का बुरादा फॉर्म, उसको भी हम हॉट ब्लास्ट के साथ सप्लाई करते हैं। तो ट्यूअर के सब काम है, ठीक है। अब ट्यूअर कहाँ पे लोकेट होता है, ट्यूअर जो है ना हर्थ के जस्ट ऊपर लोकेट होता है, है ना। ये ट्यूअर जो है हर्थ के थोड़ा सा जस्ट ऊपर ही लोकेट होता है, ओके। अब उसके ऊपर आता है बोश, उसके ऊपर जो जो रीजन आता है उसको हम क्या बोलते हैं, बोश रीजन बोलते हैं। ट्यूअर से लेकर के जहाँ तक बड़ा डायमीटर है ना वहाँ तक को बोलते हैं। ट्यूअर लेवल से लेकर के जो blast furnace का जो सबसे बड़ा डायमीटर वाला सेक्शन होता है उस सेक्शन को क्या बोलते हैं, बोश सेक्शन बोलते हैं, ठीक है। अब बोश का ही जो टॉप पोर्शन होता है ना उसी का डायमीटर सबसे ज़्यादा होता है blast furnace में। सबसे ज़्यादा डायमीटर कहाँ पे दिख रहा है आपको, इसी रीजन पे, बोश रीजन पे। बोश का टॉप पोर्शन जो है सबसे बड़ा डायमीटर का रीजन होता है। और यहाँ पे हीट भी बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि जो ट्यूअर से जो हम हॉट ब्लास्ट सप्लाई करते हैं ना, वो हॉट ब्लास्ट सीधा जा करके क्या करता है, जो भी कोक आपने डाला है उसको बर्न करता है ट्यूअर के पास ही। जैसे आपने ट्यूअर से सप्लाई किया हॉट ब्लास्ट, तो यहीं पे पूरा जो कोक है वो बर्न होता है। तो बर्न होने की वजह से एक बड़ा सा फ्लेम, आग का गोला बनता है, जिसको बोलते हैं राफ्ट, ठीक है, जिसको बोला जाता है राफ्ट, ठीक है, या रेसवे बोलते हैं। तो ऐसा बड़ा सा आग का गोला फॉर्म होता है अंदर में, क्योंकि जो कोक है वो जलता है ट्यूअर के जस्ट सामने, तो इसकी वजह से ये जो रीजन होता है ना बोश रीजन, वो बहुत ही हाई टेम्परेचर रीजन होता है। और सबसे मैक्सिमम टेम्परेचर भी आपको बोश रीजन में ही मिलेगा पूरे blast furnace में, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉपर लाइनिंग होती है, ज़्यादातर फायर ब्रिक्स की लाइनिंग होती है एक मीटर थिकनेस का, और ये पूरा वाटर कूल्ड होता है। रिफ्रैक्टरी जो है पूरा वाटर कूल्ड होता है, वाटर कूल्ड पैनल लगा होता है कॉपर का बना हुआ, है ना। तो प्रॉपर आपको यहाँ पे कूलिंग अरेंजमेंट देना भी ज़रूरी है, नहीं तो अगर आप कूलिंग अरेंजमेंट नहीं दोगे तो रिफ्रैक्टरी बहुत जल्दी ख़राब हो सकता है बोश रीजन में, क्योंकि यहाँ टेम्परेचर लगभग मैक्सिमम 2000 डिग्री सेल्सियस तक भी चला जाता है, ठीक है। तो पूरा वाटर कूल्ड पैनल होता है यहाँ पे। वाटर कूलिंग के कारण क्या होता है ना कि जो रिफ्रैक्टरी लाइनिंग होती है, रिफ्रैक्टरी लाइनिंग के ऊपर ना स्लैग भी जम जाता है, स्लैग जम जाता है। और ये स्लैग क्या करता है, रिफ्रैक्टरी को प्रोटेक्ट करता है। ये अच्छी बात है। वाटर कूल लाइनिंग से फ़ायदा क्या होता है, वाटर कूल लाइनिंग से ना जो रिफ्रैक्टरी है थोड़ा सा ठंडा होता है as compare to blast furnace के कंपेयर में रिफ्रैक्टरी थोड़ी सी ठंडी होती है, उसके कारण जो स्लैग है वो जम जाता है किसमें, लाइनिंग के ऊपर, है ना। अब ये स्लैग क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। ये स्लैग जो लाइनिंग स्लैग स्लैग की जो स्लैग जम गया ना रिफ्रैक्टरी के ऊपर, वो रिफ्रैक्टरी लाइनिंग को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। ये हो गया बोस रीजन का। नेक्स्ट उसके ऊपर आता है बेली। नेक्स्ट सेक्शन क्या है, बेली है। बेली के वैसे उतना ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, कई जगह पे आपको बुक्स में बेली का मेंशन भी नहीं होगा, ठीक है। तो थोड़े से ऊपर को बोस रीजन को थोड़े से ऊपर वाले सेक्शन को हम बोलते हैं बेली, ठीक है। उसके बाद जो है मेन सेक्शन चालू होता है वो है स्टैक, है ना। बोश के बाद या बेली के बाद जो सेक्शन चालू होता है उसको बोलते हैं स्टैक, ठीक है। अब स्टैक क्या होता है, स्टैक एक तरह से फ्रस्ट्रम ऑफ कोन है, मतलब एक कोन है जिसको हमने काट दिया, मान के चलो ये ऐसा, मान के चलो ये ऐसा है, मैंने ऊपर वाले सेक्शन को काट दिया तो ये क्या बन गया, ये स्टैक बन गया, ठीक है। तो स्टैक को आप डिज़ाइन को क्या बोल सकते हो, फ्रस्ट्रम ऑफ कोन, एक कटा हुआ कोन एक तरह से है, ठीक है। तो अभी जैसे मैंने बताया ना, जो स्टैक जो होता है उसका डिज़ाइन कैसे है, ऐसे फैला हुआ है ये, सॉरी ये, ये गलत मैंने बनाया था, ये ऐसा है, हाँ ठीक है, हाँ ये वाला है, ये क्या है, एक तरह से फ्रस्ट्रम ऑफ कोन होता है, ठीक है। अब स्टैक में कौन कौन सा रिएक्शंस होते हैं या क्या क्या चीज़ होता है, देखिए। अब स्टैक के जैसे मैंने डिज़ाइन बताना कैसे ऐसे फैला हुआ है बाहर की ओर, तो इसका मैंने बता दिया आपको कि फैला हुआ क्यों है, क्योंकि जो रॉ मटेरियल वो स्वेल होता है, तो स्वेल होता है तो उसको ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है। पहले कम स्पेस घेरता है, लेकिन जैसे जैसे वो नीचे जाता है स्टैक में, blast furnace में जैसे जैसे नीचे जाता है वो क्या करता है, स्वेल करता है, तो उसको ज़्यादा जगह चाहिए, इसलिए blast furnace का डिज़ाइन कैसे ऐसे फैला हुआ है, ठीक है, ओके। अब स्टैक में काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। स्टैक में जो लाइनिंग होती है ना वो फायर ब्रिक्स की लाइनिंग होती है, ठीक है। एक मीटर थिकनेस की फायर ब्रिक्स की लाइनिंग होती है और ये भी पूरा वाटर कूल्ड होता है, पूरा वाटर कूल्ड पैनल लगा होता है इसमें। और स्टेक का जो ऊपर वाला पोर्शन होता है, स्टेक का जो ऊपर वाला पोर्शन होता है लगभग टॉप से एक से दो मीटर हाइट में, एक से दो मीटर हाइट में, वहाँ पे क्या होता है, रिफ्रैक्टरी लाइनिंग के बाहर ना एक स्टील आर्मर लगा होता है। ये मान के चलिए रिफ्रैक्टरी लाइनिंग है, इसके बाहर एक क्या होता है, एक, एक आर्मर लगा होता है, स्टील प्लेट आर्मर बोलते हैं इसको, स्टील प्लेट आर्मर। ये स्टील प्लेट आर्मर इसलिए लगा होता है ताकि जो रिफ्रैक्टरी लाइनिंग है ना उसको हम बचा सकें। अब बचा सकें मतलब क्या होता है, जैसे जब हम चार्जिंग करते हैं ना, रॉ मटेरियल चार्ज करते हैं, तो रॉ मटेरियल सीधे गिरता है, तो उस जो रॉ मटेरियल के फॉलिंग से रिफ्रैक्टरी डैमेज ना हो, इसके लिए क्या करते हैं, रिफ्रैक्टरी लाइनिंग के बाहर एक स्टील प्लेट आर्मर लगा देते हैं। वो क्या करता है, जो भी आप रॉ मटेरियल आप, आप डालोगे तो उससे रिफ्रैक्टरी डैमेज नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए स्टैक लेवल पे टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, स्टैक के टॉप में टेम्परेचर केवल 200 डिग्री सेल्सियस होता है, तो वहाँ पे जो स्टील प्लेट आपने आर्मर लगाया हो उसको भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना। नीचे लेवल पे आप नहीं लगा सकते क्योंकि नीचे टेम्परेचर ज़्यादा है, टॉप लेवल पे हमको लगाना है और ज़रूरत भी टॉप लेवल पे ही है।
तो स्टील प्लेट आर्मर केवल ऊपर एक से दो मीटर हाइट पे लगाया जाता है, ठीक है। अब इस स्टैक के टॉप पोर्शन में पूरा अरेंजमेंट होता है, आपका चार्जिंग अरेंजमेंट होता है, ठीक है। फिर जो हाँ जो ऑफटेक गैस है, ऑफटेक गैस का रिमूवल का भी अरेंजमेंट कहाँ पे होता है, स्टैक लेवल पर टॉप में होता है, ठीक है। ये स्टैक रीजन हो गया। यहाँ पे सब कुछ आपका दिया गया है ना, नोट्स में सब कुछ दिया गया है आप। चलिए ठीक है, स्टैक के बारे में बता दिया। अब स्टैक बनाने का रीज़न क्या होता है, देखिए स्टैक का वैसे बहुत ज़्यादा काम नहीं है, मतलब काम मतलब कोई ऐसा वहाँ पे हम कोई हॉट ब्लास्ट सप्लाई नहीं कर रहे हैं, वहाँ पे कोई बर्निंग नहीं हो रहा है, बट स्टैक बनाने का सबसे जो मेन रीज़न होता है ना, वो होता है कि सीओ गैस को हमको रिटेन करना ज़्यादा समय तक। देखो यहाँ पे ना ट्वेल्व लेवल पे क्या बनता है, सी ओ टू गैस बनता है, ये आगे आगे जा कर के ये सी ओ में कन्वर्ट हो जाता है, C O two gas carbon dioxide carbon से रिएक्शन करके सी ओ बना देता है, कार्बन मोनोऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो मेन रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ठीक है। तो ये जो सी ओ गैस है ना, धीरे धीरे क्या हो जाता है, ऊपर की ओर मूव करता है, नीचे से ऊपर की ओर, ठीक है। तो अगर आप स्टैक नहीं बनाओगे या स्टैक को छोटा बना दोगे तो क्या होगा ना, जो कार्बन मोनोऑक्साइड है उसका रिटेंशन टाइम कम हो जाएगा। मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड बन तो रहा है बट जल्दी से बाहर निकल जाएगा, क्योंकि स्टैक छोटा है ना, कम समय तक वो रहेगा furnace में, जल्दी बाहर निकल जाएगा, तो सी ओ लॉस होगा। अब सी ओ का रिटेंशन टाइम कम होने से क्या दिक्कत है, एक तो आप प्रॉपर उसको यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहे सी ओ को, दूसरा सी ओ के पास कैलोरीफिक वैल्यू है वो भी यूटिलाइज नहीं हो रहा है, इससे फ्यूल कंजप्शन बढ़ जाएगा, ठीक है। तो स्टैक हम बड़ा इसलिए बनाते हैं ताकि अपना जो सी ओ गैस है उसका रिटेंशन टाइम जो है वो बढ़ सके, ठीक है। और मेन क्या होता है स्टैक में ना, जो भी इनडायरेक्ट रिडक्शन होता है वो स्टैक में ही होता है, क्योंकि मैक्सिमम जो रिएक्शन है ना, आपका मैक्सिमम जो रिडक्शन प्रोसेस है आयरन ओर का जो रिडक्शन है स्टैक लेवल पे ही हो जाता है। स्टैक लेवल पे ही मैक्सिमम रिडक्शन हो जाता है, क्योंकि सीओ गैस जो जाता है ना वो रिड्यूस करते हुए जाता है आपके आयरन ओर को, ठीक है। तो प्रॉपर साइज़ का स्टैक बनाना ज़रूरी है, ओके। और इसके ऊपर में जो भी है सेक्शन क्या क्या होता है, उसके ऊपर में पूरा सेक्शन होता है, चार्जिंग सिस्टम होता है और ऑफटेक गैस का रिमूवल का सिस्टम होता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हमें इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, चार्जिंग सिस्टम के अलग से वीडियो बनाऊंगा, है ना, और ऑफटेक गैस के लिए पूरा अलग से वीडियो बनाऊंगा, ओके। अब इसमें कुछ वॉल्यूम का कॉन्सेप्ट दिया गया है, देखो हाइट का कॉन्सेप्ट दिया गया है, height of inner volume. Height of inner inner volume कहाँ तक को बोलते हैं, जो हर्थ का बॉटम होता है ना वहाँ से लेकर के जो टॉप ऑफ टेक है वहाँ तक को बोलते हैं हाइट ऑफ इनर वॉल्यूम। फिर नेक्स्ट होता है height of total volume. Height of total volume कहाँ तक को बोलते हैं, जो टैप होल होता है ना वहाँ से लेकर के जो ऊपर का सेक्शन होता है, जो स्टील आर्मर वाला सेक्शन है ना, उसको हम बोलते हैं हाइट ऑफ टोटल वॉल्यूम। और फिर हाइट ऑफ वर्किंग वॉल्यूम किसको बोलेंगे, वर्किंग वॉल्यूम बोलते हैं ट्यूअर से लेकर के जो स्टील प्लेट आर्मर है ना, जो टॉप पोर्शन है स्टैक का वहाँ तक को, क्योंकि वर्किंग वही तक होता है, ट्यूअर से लेकर के ऊपर ऊपर तक है ना, ऑफटेक तक ही वर्किंग होता है, क्योंकि नीचे तो वर्किंग नहीं होता, क्योंकि नीचे तो हर्थ है, हर्थ में कोई किसी तरीके से कोई रिएक्शन या वर्किंग होता नहीं, खाली जमा होता है स्लैग और मेटल, ठीक है।
अब ये देखिए, इसको मैं बोला था ये इम्पोर्टेंट डायमेंशन है, आप इसको दो देख सकते हो ज़रूरत हो तो, है ना। ये आपका three thousand ton hot metal per day वाला कैपेसिटी का ये डायमेंशन है, ठीक है। अब देखो कैपेसिटी चेंज होगा तो डायमेंशन भी चेंज होगा। अगर कोई blast furnace इससे ज़्यादा कैपेसिटी के है तो डायमेंशन भी बड़ा होगा, छोटा है तो डायमेंशन छोटा होगा, है ना। तो ये three thousand ton hot metal per day का है, पर डे कैपेसिटी का है। हर्थ डाया कितना है, आठ से नौ मीटर। हर्थ का जो डायमीटर है आठ से नौ मीटर है। बोझ डाया क्या है, नौ से दस मीटर। देखो बोझ डाया सबसे ज़्यादा दिख रहा होगा आपको पूरे में। हर्थ का डाया, हर्थ का हाइट कितना होता है, तीन से साढ़े तीन मीटर होता है। बोझ का हाइट कितना होता है, तीन से चार मीटर। स्टॉक स्टैक लाइन डाया मतलब जो थ्रोट होता है, थ्रोट मैंने नहीं बताया क्या, ये वाले सेक्शन को थ्रोट बोलते हैं, ये वाले सेक्शन को, ठीक है। मतलब ये जो है ये एरिया ऐसे आ रहा है, तो यहाँ का जो डाया है ना इसको बोलते हैं थ्रोट, ठीक है, थ्रोट डाया, और ये इस रीजन को थ्रोट बोलते हैं या थ्रोट डायमीटर। तो थ्रोट का डाया कितना होता है, फाइव पॉइंट फाइव से सिक्स पॉइंट फाइव मीटर होता है, जो कि हर्थ के डाया से कम है, है ना। नेक्स्ट है स्ट्रैक हाइट, यह है अठारह से बीस मीटर। फिर यूज़फुल हाइट कितना है, तीस से बत्तीस मीटर होता है जो यूज़फुल हाइट है, या बोल सकते हो जो इसको हम क्या बोलते हैं मैक्सिमम हाइट, वो तीस से बत्तीस मीटर है, हंड्रेड फीट। वर्किंग हाइट कितना है, इक्कीस से चौबीस मीटर है। टोटल यूज़फुल वॉल्यूम कितना है, वॉल्यूम आपका तेरह से सोलह सौ मीटर क्यूब है। ये ये क्या है, यूज़फुल वॉल्यूम है, जो टोटल वॉल्यूम जो होता है ना blast furnace का वो है, ठीक है। तो ओके, फिर हाँ एक चीज़ यहाँ पे बच गया, I think mantle and column बच गया, इसको समझाना बच गया। अभी मेंटल और कॉलम क्या होता है इसको देख लेते हैं। मेंटल और कॉलम क्या होता है ना, ये जो स्टैक जहाँ से चालू होता है ना, तो स्टैक को ना एक सपोर्ट देना पड़ता है, क्योंकि स्ट्रक्चर आपका कैसा है, स्ट्रक्चर आपका इस तरह से फैला हुआ है, ऐसे नीचे की ओर बढ़ रहा डाया, फिर उसके बाद कम हो जा रहा है। तो ये जो स्टैक जो पोर्शन होता है ना, ये जो ऊपर का स्टैक पोर्शन होता है उसका एक सपोर्ट देने की ज़रूरत पड़ती है। अगर क्योंकि डाया ऐसे बढ़ रहा है फिर कम हो जा रहा है ना, तो प्रॉपर वजन उस पर पड़ेगा, है ना, वेट पड़ेगा इस इस रीजन पे, यहाँ पर पे, यहाँ यहाँ पे, है ना। तो वहाँ पे हमको सपोर्ट प्रोवाइड करना पड़ता है। तो सपोर्ट हम कैसे प्रोवाइड करते हैं ना, एक स्टील का पूरा रिंग होता है, स्टील का रिंग होता है ऐसे, जहाँ पे ये स्टैक जो है वो बैठा होता है, या स्टैक को प्रोवाइड करते हैं। ये जो स्टैक लेवल है ना, यहाँ पे ऐसे स्टील का एक रिंग होता है, बहुत मोटा सा स्टील रिंग होता है, जिसको सपोर्ट प्रोवाइड करता है। अब स्टील रिंग जो है नीचे कॉलम से सपोर्ट में रहता है, एक स्पेस में ही एक एक प्रॉपर डिस्टेंस में आपको बहुत सारा कॉलम लगा होता है, इस तरह से कॉलम। अब ये कॉलम किससे जुड़ा होता है, फाउंडेशन से। किससे जुड़ा होता है, फाउंडेशन से। तो ये जो स्टील का रिंग होता है ना, उसी को हम बोलते हैं मेंटल, इसी को मेंटल बोलते हैं, और इसको बोलते हैं कॉलम। जो उसको सपोर्ट दे के रखता है मेंटल को, उसको बोलते हैं कॉलम, और कॉलम नीचे फाउंडेशन से जुड़ा होता है, ठीक है। एक बार और दूसरे दूसरे डायग्राम में बताता हूँ।
यहाँ पे देखो ये ये जो छोटा सा दिख रहा है ना कॉलम, यही कॉलम है। यहाँ पे देखो दिख, दिख रहा है कॉलम, ये ये किसको सपोर्ट दे रहा है, यहाँ पे मेंटल लगा होता है ऐसे सर्कल में, ऐसे मेंटल लगा होता है स्टील का, जो स्टैक को संभाल के रख रहा है, है ना। स्टील को कौन, स्टैक को कौन संभाल के रख रहा है, जो स्टील का रिंग बड़ा सा है ना, जिसको मेंटल बोलते हैं, वो संभाल रहा है। और मेंटल को कौन संभाल रहा है, जो कॉलम है, ये कॉलम, बहुत सारे कॉलम लगे हुए होते हैं और नीचे फाउंडेशन में जुड़ा होता है वो, ठीक है। ये मेंटल और कॉलम है, ठीक है। तो ये था वीडियो पूरा blast furnace layout का। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Okay, bye bye, thank you so much and God bless you all.